रिक्वेस्ट अनदर रिव्यू पे क्लिक करना है। यहाँ पे इस पे क्लिक करके रिक्वेस्ट रिव्यू पे क्लिक कर देना है। रिक्वेस्ट रिव्यू पे आप जैसे ही गाइस क्लिक करोगे आपका देख सकते हो रिक्वेस्ट सबमिट हो गया। देख सकते हो गाइस पार्टनर मोनेटाइज पॉलिसी, जैसे गाइस सी policy issue पे मैं क्लिक करता हूं तो यहाँ पे देख सकते हो मोनेटाइजेशन इशू, ठीक है। तो गाइस ये कैसे रिमूव होगा आज करता हूं तो इंस्ट्रीम एड पे मैं क्लिक करके आप लोगों को दिखा देता हूं। यहाँ पे देख सकते हैं गाइस मेरा पार्टनर मोनेटाइज पॉलिसी यहाँ से रिमूव हो गया। तो सो गाइस फिर से एक और वीडियो में आप लोगों का स्वागत है। एंड आज का इस वीडियो में आप लोगों को पता पूरा चल जाएगा कि कैसे गाइस आप लोग पार्टनर मोनेटाइज पॉलिसी या फिर मोनेटाइजेशन इशू को रिमूव कैसे करोगे। आप बहुत से यूट्यूब में वीडियो देख लिए हो एंड मेरा भी वीडियो को देखे हो, जैसे जैसे मैंने बताया सेम उसी तरह कैसे आपने काम किया तब भी गाइस आप लोग का पार्टनर मोनेटाइज पॉलिसी या फिर मोनेटाइजेशन इशू या फिर आप लोगों का बहुत सा इशू है facebook में वो सब रिमूव नहीं हुआ। तो आज का ये वीडियो देखने के बाद मैं हंड्रेड परसेंट गारंटी लेता हूं कि अगर ये वीडियो आप एंड तक वॉच कर लेते हो तो आपका पार्टनर मोनेटाइज पॉलिसी और मोनेटाइजेशन इशू ये सब सब इशू रिमूव हो जाने वाला है, ठीक है। बस आप लोगों को ध्यान से वीडियो को देखना है एंड कैसे कैसे काम करना है और कौन सा गलती नहीं करना और कौन सा काम करना है। अगर आप ये सब कर लेते हो तो हंड्रेड परसेंट बोल रहा हूं पार्टनर मोनेटाइज पॉलिसी रिमूव है। उससे पहले गाइस सबसे पहले मैं प्रूफ दिखाऊंगा, मेरा पर्सनली प्रोफाइल पे पार्टनर मोनेटाइज policy issue आया था, मैंने रिमूव किया, वो भी मैं आप लोगों को दिखाता हूं। यहाँ पे आप साइड स्क्रीन में स्क्रीन रिकॉर्डर देख सकते हो। यहाँ से चले जाता हूं मैं facebook पे, ठीक है। facebook पे जाने के बाद यहाँ पे थ्री डॉट के ऑप्शन पे क्लिक करता हूं। यहाँ पे मैं प्रोफेशनल डैशबोर्ड पे आ जाता हूं। प्रोफेशनल डैशबोर्ड पे आने के बाद यहाँ पे मोनेटाइजेशन पे मैं क्लिक करता हूं। क्लिक जैसे ही करता हूं तो इंस्ट्रीम एड पे मैं क्लिक करके आप लोगों को दिखा देता हूं। यहाँ पे देख सकते हैं गाइस मेरा पार्टनर मोनेटाइज पॉलिसी यहाँ से रिमूव हो गया, ठीक है। रिमूव और सब कुछ आप लोगों को बताऊंगा, बस आप लोगों को वीडियो को पूरा ध्यान से देखना है। एंड आगे बढ़ने से पहले मैं बता देता हूं कि अगर अभी तक आप मेरे वीडियो को लाइक नहीं किया तो यार लाइक कर दो एंड मेरे चैनल पे सब्सक्राइब नहीं किया तो यार सब्सक्राइब कर दो, ठीक है। तो चलो गाइस हम बात करते हैं कि आप लोग किस तरीके से पार्टनर मोनेटाइज पॉलिसी और अनदर कोई भी अभी के टाइम पे facebook पे बहुत सारा इशू देखने के लिए मिल रहा है, जैसे कि अनओरिजिनल कंटेंट, ये सब इशू क्यों आता है ये भी मैं आप लोगों को बता देता हूं कि अगर गाइस आप कॉपीराइट कंटेंट अगर किसी दूसरे पर्सन का आप कंटेंट को अगर यूज करते हो आप अपने पेज या फिर अगर प्रोफाइल पे, तो ये आप लोगों को प्रॉब्लम देखने के लिए मिलता है। बट इसको रिमूव करना बहुत ही आसान है, अगर आप करना चाहो तो इजीली आप। चलिए गाइस हम बात करते हैं कि कैसे आप लोग इस तरीके का प्रॉब्लम को सॉल्व करोगे और बहुत ही इजी है। आप लोगों को मैं पूरा वर्क बताऊंगा कैसे कैसे काम करना और कौन सा गलती नहीं करना और क्या करना है, आप लोगों को मैं सब कुछ बताऊंगा। सबसे पहले तो गाइस मैं आप लोगों को बता देता हूं कि मैं आप लोगों को एक पेज दिखाऊंगा, फिर से आप साइड में देख सकते हो उस पेज पे गाइस मेरा मोनेटाइजेशन इशू है, ठीक है। सबसे पहले यहाँ से बैक जाता हूं, ठीक है। बैक जाने के बाद मैं अपना ए, एक कोई भी यहाँ से प्रोफाइल को ले लेता हूं, जैसे कि मेरा एक प्रोफाइल है ये, ठीक है। मैं अनओरिजिनल कंटेंट पे काम कर रहा हूं, ठीक है।
एंड ये पेज पे गाइस मेरा मोनेटाइजेशन इशू है, वो भी मैं आप लोगों को चेक कर रहा हूँ। थ्री डॉट का ऑप्शन पे क्लिक करता हूँ एंड यहाँ पे प्रोफेशनल डैशबोर्ड पे मैं जैसे ही आता हूँ तो यहाँ पे मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ। मोनेटाइजेशन पे मैं क्लिक करता हूँ, क्लिक करने के बाद एस्टीमेट पे मैं क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे देख सकते हो गाइस पार्टनर मोनेटाइज पॉलिसी। जैसे गाइस सी policy issue पे मैं क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे देख सकते हो मोनेटाइजेशन इशू, ठीक है। तो गाइस ये कैसे रिमूव होगा आज का ये वीडियो में आप लोगों को सब कुछ पता चल जाएगा। मैं आप लोगों को पूरा प्रॉपर बताऊंगा कि कैसे आप लोगों को कोई भी यूट्यूबर नहीं बताया होगा कि गाइस इस तरीके से रिमूव होगा, बट आज आपका भाई बताएगा। अगर मेरे ट्रिक को आप फॉलो करते हो और आप लोगों को कितना टाइम तक करना है, कितना कैसे कैसे काम करना है, मैं आप लोगों को सब कुछ बताऊंगा। बस गाइस आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि यार वीडियो को एक लाइक कर देना, ठीक है, एंड चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर देना। अगर facebook में कॉपीराइट कंटेंट से अगर पैसा कमाना आप भी चाहते हो तो मेरे चैनल पे बहुत सारा वीडियो बना है, जाके आप देख सकते हो। महीने का आप लाख लाख रुपए कमा सकते हो, बहुत ही इजी, ठीक है। तो चलो गाइस हम बात करते हैं कि गाइस पार्टनर मोनेटाइज पॉलिसी हटेगा कैसे, ठीक है। देखो गाइस सिंपल सा तरीका, अगर पार्टनर मोनेटाइज पॉलिसी हटाना है तो आप लोग जो दूसरे का कंटेंट डालते हो, सबसे पहले तो जितना भी कंटेंट है सब कंटेंट को आप लोगों को डिलीट करना होगा, ठीक है। डिलीट करने के बाद आप लोगों को क्या प्रोसेस करना है अब मैं बताता हूं। देखो जैसे कि आप किसी भी पर्सन का वीडियो उठाए, सब वीडियो को तो डिलीट कर देना है। डिलीट करने के बाद आप अपना खुद का कंटेंट, मतलब दो से तीन दिन आप खुद का कंटेंट डालो, एक से दो दिन। अगर आप अपना खुद का कंटेंट नहीं डाल सकते हो तो मैं आप लोगों को सजेस्ट करूंगा कि आप लोगों को ज्यादा अच्छा रहेगा लाइव करो, ठीक है। देखो गाइस आप लोग बोलोगे कि आप भाई तो नेक्स्ट वाले वीडियो में भी लाइव करने बताए थे, बट गाइस लाइव करने के बाद आप लोगों को और कुछ प्रोसेस को फॉलो करना है, वो मैं फोन के स्क्रीन पे बताऊंगा, ठीक है। सबसे पहले तो आप लोग ध्यान से यहाँ समझो, दस से पंद्रह दिन आप लोगों को लाइव स्ट्रीमिंग करना है, डेली एक लाइव स्ट्रीमिंग करना है। लाइव स्ट्रीमिंग का जो लेंथ रखना है दस से पंद्रह मिनट। आप लोग ये चीज अगर ध्यान से दो मिनट आप लोगों को समझना है, ठीक है। आप लोग यहाँ पे अगर ध्यान से समझ जाते हो तो कभी भी आपके पेज पे पार्टनर मोनेटाइज पॉलिसी है या फिर मोनेटाइजेशन इशू देखने के लिए नहीं मिलेगा। सबसे पहले तो आप मेरे साइड में स्क्रीन रिकॉर्डर पे देखो, यहाँ पे जैसे मैं facebook को ओपन करता हूँ, यहाँ पे पार्टनर मोनेटाइज पॉलिसी है, ठीक है। जैसे सी पॉलिसी पे मैं क्लिक करता हूँ, क्लिक करने के बाद जैसे ही आप गाइस लाइव स्ट्रीमिंग कर देते हो, जैसे दस से पंद्रह मिनट का दस से पंद्रह दिन आप लाइव स्ट्रीमिंग कर देते हो, लाइव स्ट्रीमिंग करने के बाद आप अपना रिक्वेस्ट जो है facebook को भेजो, मतलब facebook आप, आपके पेज को चेक करेगा। चेक करने के बाद वहां पे आपका पेज एकदम ग्रीन रहेगा, तो उसके बाद आपको कुछ नहीं करना, आपका page hundred percent partner monetize policy या फिर मोनेटाइजेशन इशू रिमूव हो जाएगा। तो यहाँ पे जैसे ही मैं आप लाइव स्ट्रीमिंग कर लेता हूँ, लाइव स्ट्रीमिंग करने के बाद यहाँ पे रिक्वेस्ट अनदर रिव्यू पे क्लिक करना है, यहाँ पे इस पे क्लिक करके रिक्वेस्ट रिव्यू पे क्लिक कर देना है। रिक्वेस्ट रिव्यू पे आप जैसे ही गाइस क्लिक करोगे आपका देख सकते हो रिक्वेस्ट सबमिट हो गया। गाइस अब कुछ टाइम के बाद आपका facebook टीम से आपका पेज चेक होगा और पार्टनर मोनेटाइज पॉलिसी 100% रिमूव हो जाएगा। तो गाइस आप लोग इसी तरीके से यूज करके पार्टनर मोनेटाइज पॉलिसी को रिमूव कर सकते हो। अगर ये वीडियो पसंद आया तो लाइक कर देना, मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। चलो बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।